So welcome guys, welcome to defence job updates. So आज हम बात करने वाले हैं एक नई रिक्रूटमेंट की जो कि है sports quota के लिए। अगर आप sports quota में हैं, लाइक आपके पास कोई भी स्पोर्ट का सर्टिफिकेट है तो या आ, और आप अगर ढूंढ रहे हैं स्पेशली डिफेंस फोर्सेस में जॉब, तो this video is for you. और इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा क्योंकि मैं जितने भी इंफॉर्मेशन दूंगा सारी के सारी इंपॉर्टेंट है। सो, वीडियो को एंड तक देखिएगा। सो, सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता दूं, मैं है मैं हूँ सी I S F की ऑफिशियल वेबसाइट पे और यहाँ पे देख सकते हो आप, अभी तक इन्होंने नोटिस बोर्ड जारी नहीं किया है, लेकिन यहाँ पे इनका जो लाइक नोटिस है वो जल्द से जल्द आ जाएगा, ठीक है। सो, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप देख सकते हो मेरे सामने। सो, ये है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि है central reserve central industrial security force का। और ये जो निकल के आई है ये रिक्रूटमेंट है sports quota के लिए। बेसिकली इसमें मेल और फीमेल भी अप्लाई कर सकते हैं। सो, अगर आप आ, आपके पास आपका स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। सो, यहाँ पे इन्होंने दे रखा है कि इसकी जो डेट है वो स्टार्ट होगा थर्टी अक्टूबर दो हज़ार तेईस से और इसका जो लास्ट डेट रहेगा वो रहेगा अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार तेईस। सो, ये अपने दिमाग में बिठा लीजिएगा कि जितने जल्दी से आप अप्लाई करेंगे उतना सही रहेगा आपके लिए, क्योंकि यार ये सी I S F की वेबसाइट बहुत ही लाइक बहुत ही लैग करती है और शायद अगर आप सोच रहे हैं कि एंड में अप्लाई करेंगे तो या आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। सो, जल्द से जल्द इसको आप अप्लाई कीजिए जब स्टार्ट होगा तब। और अगर आपको कोई इशू आ रहा है तो you can D M me on Instagram. So इसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, ठीक है। सो, सबसे पहली चीज़ मैं बता दूं, ये जो एप्लीकेशन है ये बोथ मेल और फीमेल के लिए ओपन है। सो, अगर आपके पास एजुकेशन जो है, एजुकेशन में बता देता हूँ, इसका आ, इसका रहेगा एजुकेशन आपका ट्वेल्थ पास और साथ ही साथ आपके पास आ, कोई भी स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। सो, देखते हैं इसके बारे में और इन्फॉर्मेशन क्या इन्होंने बता के रखी है। सो, देखिए, सबसे पहली चीज़ उन्होंने दे रखी है कि ये जो पोस्ट है ये हेड कांस्टेबल के लिए है और इसमें टोटल टू फिफ्टीन जो पोस्ट है वो निकल के आई है। और यहाँ पे आप सैलरी अगर देखेंगे तो इनकी जो सैलरी है वो स्टार्ट हो रही है twenty five thousand five hundred से, मतलब it's quite good, मतलब काफ़ी सही है। और रेयरली मिलता है यार कि एज ए हेड कांस्टेबल आपको ट्वेंटी फाइव से स्टार्ट मिलेगा। सो, बात करते हैं उसके बारे में आ, इसके सिलेक्शन प्रोसीजर की। तो इसका सिलेक्शन प्रोसीजर लाइक दो स्टेज में है, इन्होंने बता के रखा है। सबसे पहली स्टेज इसमें ये है, इसमें ट्रायल स्टेज ट्रायल रहेगा, उसके बाद एक प्रोफिशिएंसी टेस्ट रहेगी, उसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड का टेस्ट रहेगा। उसके बाद इसका लाइक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। अब इसके बाद इन्होंने जो दे रखा है वो है आपकी लाइक जो भी लाइक ट्रेड है, लाइक आपके पास कौन सा सर्टिफिकेट है या फिर किस आ, कौन सी अचीवमेंट आपने की है, इसकी लिस्ट यहाँ पे दे रखी है। तो एथलीट्स में इन्होंने कुछ लाइक पूरी पूरी लिस्ट दे रखी है। सो, आप जिस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं आप इस नोटिफिकेशन को देखकर वो चूज़ कर सकते हो और मेक श्योर कि आप आपकी सही कैटेगरी आप चूज़ कीजिए, क्योंकि शायद आपको बाद में वो प्रॉब्लम दे सकता है फॉर वेरिफिकेशन। और इसका जो नोटिफिकेशन है इस लाइक ये जो आप देख रहे हो ये मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लेना इजीली, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ इसके लाइक यहाँ पे बताइए फ़ी के फ़ी के बारे में मैंने बता के रखा है कि जो एप्लीकेशन फ़ी रहेगी इसकी हंड्रेड रुपीज़ रहेगी O B C unreserved category के लिए और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए। और इन्होंने अभी एज क्राइटेरिया दे रखा है, ठीक है। तो मैंने पहले ही बताया था इसका जो एज क्राइटेरिया ये है, इसका ट्वेल्थ पास रहेगा और इस आपके पास कोई भी स्टेट लेवल का, यूनिवर्सिटी लेवल का या फिर नेशनल लेवल का या फिर इंटरनेशनल लेवल का सर्टिफिकेट है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। अगर मैं इसके बारे में एज की बात करूँ तो यहाँ पे देखिए अठारह से तेईस साल की एज इन्होंने बता के रखी है और फाइनल जो एज रहेगी आपके तेईस साल, लाइक अठारह और तेईस साल ये काउंट की जाएगी। फाइनल जो डेट है वो आपकी एक अगस्त दो हज़ार तेईस को काउंट की जाएगी, ठीक है। सो ये अपने दिमाग में लाइक इसका ख्याल रखिएगा। और बाकी जो है कैटेगरी उसमें यहाँ पे दे रखा है शेड्यूल कास्ट के लिए फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन है और जो भी है मतलब बैकवर्ड क्लास के लिए थ्री इयर्स का रिलैक्सेशन है। उसके बाद बात करेंगे यहाँ पे सर्टिफिकेट आपके पास कौन सा होना चाहिए, इंडिविजुअल या फिर टीम इवेंट में बहुत चलेगा, कोई भी चलेगा। लाइक अगर आपने कंट्री लेवल पे रिप्रेजेंट किया है या फिर आपने किसी स्टेट लेवल पे रिप्रेजेंट किया है या फिर आपने लाइक इंटर यूनिवर्सिटी में रिप्रेजेंट किया है या फिर नेशनल स्कूल में आपने किया है तो या you can apply for that. उसके बाद अगर मैं बात करूं इसके फिजिकल स्टैंडर्ड्स की तो यहाँ पे देखिए मेल और फीमेल के लिए अलग अलग स्टैंडर्ड्स दे रखी है। तो सबसे पहले हाइट की बात करते हैं। हाइट में मेल के लिए one seven one sixty seven centimetre इन्होंने बता के रखा है और चेस्ट रहेगी आपकी eighty one centimetre to eighty six centimetre. उसके बाद फीमेल के लिए वन फिफ्टी थ्री सेंटीमीटर बताया है और लाइक चेस्ट के लिए कोई रिक्वायरमेंट है नहीं इनके पास स्पेशली। और इन्होंने कुछ रिलैक्सेशन दे रखा है लाइक फिजिकल स्टैंडर्ड्स के लिए, अगर अगर आप लाइक गढ़वाली, कुमाऊस, डोगराज, मराठास और गोरखा से हो तो या मेल के लिए वन सिक्सटी है, फीमेल के लिए वन फिफ्टी थ्री है। हाइट की बात कर रहा हूँ। और chest eighty one to eighty six ही रहेगी। So this is how it is.
और बाकी अगर और इंफॉर्मेशन इसके बारे में कुछ खास है नहीं है। सो, अप्लाई जो करना है वो आपको लाइक ऑनलाइन मोड ही रहेगा इसका, और इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट इन्होंने दे रखी है, फिलहाल अभी इसके एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं हुए हैं, बट सून इसके एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे, तो यहाँ से आप इसको अप्लाई कर सकते हो। और अगर कोई इशू है तो you can D M me. So अगर मैं यही था इसके बारे में इंफॉर्मेशन, और मुझे नहीं लगता इसके बारे में और कुछ आपको जानने की ज़रूरत है, क्योंकि ऑलमोस्ट मैंने सब कुछ दे रखा है। और अगर आपको और डिटेल में जानना है ना इसके बारे में तो you can read the notification. देखिए यहाँ पे इन्होंने हर सिलेक्शन प्रोसीजर का जो लाइक चीज़ें हैं वो बता के रखी है डिटेल में, तो यहाँ से आप वो ईजिली पढ़ सकते हो, ठीक है। सो I hope यहाँ पे किसी को कोई डाउट नहीं होगा। सो, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करके जाना और नोटिफिकेशन भी ऑन करके जाना।